रोहित विराट के ना होने पर suryakumaryadav ने बदल डाली पूरी टीम। आठ नए लड़कों को दिया टीम में मौका। gautom gambhir भी देख कर रह गए दंग। mayank yadav और अभिषेक शर्मा की खोल दी किस्मत। एक है तूफान तो दूसरा है चट्टान। आग का गोला बन जाएंगे mayank yadav, तूफान बनाकर कोहराम मचाएंगे अभिषेक शर्मा। ना जायसवाल और ना ही ऋषभ पंत, सूर्या का क्या है घातक प्लान। bangladesh के खिलाफ टी के लिए क्यों बदल दी गई पूरी टीम? ना जसप्रीत बुमराह ना मोहम्मद सिराज, कौन है वो घातक खिलाड़ी जिनको मिलेगा मौका? चार नए खिलाड़ियों की टीम एंट्री। भारत और bangladesh के बीच दूसरा टेस्ट मैच खेला जा रहा है और इसी बीच suryakumaryadav की सबसे घातक टीम का ऐलान कर दिया गया। ऐसी टीम जो कि bangladesh को मिट्टी में मिलाने की ताकत रखती है, पर खच्चे उड़ाने की ताकत रखती है। इस टीम में एक से बढ़कर एक दिग्गजों को खिलाया गया। एक छोर से अभिषेक शर्मा को हराम मचाएंगे, दूसरे छोर से संजू सैमसन अपने बल्ले की ताकत दिखाएंगे, जबकि गेंदबाजी में mayank yadav तो आग का गोला बनाकर एकदम से तबाही मचाने का प्लान तैयार करके बैठे हैं। सबकी निगाह यादव पर टिकी है, जबकि अभिषेक शर्मा जैसा घातक बल्लेबाज तो बदले की आग में जल ही रहा है। अभिषेक शर्मा वो खिलाड़ी हैं जिनको जब टी में मौका मिला था तो उन्होंने शतक लगाया था, लेकिन उसके बाद उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। मगर अब जब उनकी वापसी हुई तो हर कोई उनके लिए ताली बजा रहा है। mayank yadav और अभिषेक शर्मा पर हर किसी की निगाह टिकी हुई है, क्योंकि ये दो ऐसे खिलाड़ी हैं जो भारतीय टीम के लिए लंबे रेस के घोड़े साबित होंगे। इन पर इन्वेस्ट करना bcci के लिए सबसे अच्छा साबित हो सकता है। mayank yadav जिनसे उम्मीद की जा रही है कि भारत के लिए वो दूसरे जसप्रीत बुमराह बनेंगे, जबकि दूसरी तरफ दूसरा युवराज सिंह अगर किसी को कहा जा रहा है तो वो अभिषेक शर्मा है। इन दोनों खिलाड़ियों पर हर किसी की निगाह होगी। bangladesh के खिलाफ यकीन मानिए दोनों खिलाड़ी अकेले ही कोहराम मचाने की ताकत रखते हैं। suryakumaryadav ने क्या सोचकर पुराने खिलाड़ियों को बाहर बिठाया और कितने नए खिलाड़ियों को टीम में खिलाया है, पूरी तस्वीर हम साफ करने जा रहे हैं। आपको बता दें कि इस टीम में ना तो यशस्वी जायसवाल खेल रहे, ना ही शुभमन गिल खेल रहे हैं, ना ही केएल राहुल को मौका दिया गया और ना ही यशस्वी जायसवाल को खिलाया गया। और तो और जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज जैसे खिलाड़ियों को भी आराम दिया गया। मतलब सीधे तौर पर पूरी टीम को ही बदल दिया गया, एकदम नई टीम तैयार की गई। आपको बताएं कि suryakumaryadav की कप्तानी वाली टीम में अभिषेक शर्मा, संजू सैमसन, RinkuSingh, हार्दिक पांड्या, रियान पराग, नीतीश कुमार रेड्डी, शिवम दुबे, वॉशिंगटन सुंदर, रवि बिश्नोई, वरुण चक्रवर्ती, जितेश शर्मा, अर्शदीप सिंह, हर्षित राणा और mayank yadav, इन खिलाड़ियों को मौका मिलेगा। मगर यहां सबसे बड़ी बात यह है कि आखिरकार ऋतुराज गायकवाड़ कहां है। गायकवाड़ को लेकर अब ट्विटर पर बवाल मचा हुआ है। कई लोग कह रहे हैं कि गायकवाड़ को भी मौका मिलना चाहिए था और अभिषेक शर्मा के साथ गायकवाड़ को ही ओपनिंग करनी चाहिए थी। गायकवाड़ को लेकर बवाल बढ़ सकता है क्योंकि गायकवाड़ वो खिलाड़ी हैं जो कि बहुत अच्छा खेलने के लिए जाने जाते हैं, मगर उनको क्यों टीम से बाहर किया गया ये बात किसी के समझ में बिल्कुल नहीं आई। लेकिन कहीं ना कहीं इस टीम को अगर आप देखेंगे तो पाएंगे कि suryakumaryadav ने उन बल्लेबाजों को मौका देने का प्लान तैयार किया जो कि लंबे वक्त से नहीं खेल पा रहे थे, खासकर संजू सैमसन हो या फिर बात की जाए अभिषेक शर्मा की। इतना ही नहीं, रियान पराग भी देखना होगा क्या कुछ करेंगे, जबकि हार्दिक पांड्या की भी टीम में वापसी हुई है। आपको बता दें कि भारत और bangladesh के बीच पहला टी मुकाबला छह अक्टूबर को खेला जाएगा, उसके बाद दूसरा नौ और तीसरा बारह अक्टूबर को होगा। तीनों मैचों की सीरीज के लिए टीम का ऐलान किया गया, लेकिन कई लोगों का मानना है कि ऋतुराज गायकवाड़ को भी टीम में शामिल किया जाना चाहिए। इनका नाम टीम में नहीं होने पर कई लोग gautom gambhir को भी टारगेट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि गायकवाड़ को धोनी का करीबी होने की सजा मिल रही है। दोस्तों, इस पर आप क्या कहेंगे? क्या गायकवाड़ की जगह टीम में बनती थी? अपनी राय बताएं।